Hello students, welcome to Genius Academy. आपके लिए एक गुड न्यूज़ है कि हमारा जो नया सेशन अब चलने वाला है 2021 और 22 का, इसमें आप सभी को हमने पिछले वीडियो में भी अवगत कराया था और इस वीडियो के माध्यम से भी हम आपको अवगत करा रहे हैं कि अब आपकी पढ़ाई, आपकी स्कूलिंग सब Online होने वाली है। अभी तो फ़िलहाल आपकी जो हैं वो गर्मियों की छुट्टियां चल रही हैं और 15 जून से हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में नया सेशन स्टार्ट होता है। तो जैसे ही हमारा नया सेशन स्टार्ट होगा 15 जून से, तो आपकी पूरी पढ़ाई और आपकी पूरी क्लासेस इस बार Online हो जाएंगी और स्कूल आपके कब तक खुलेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है। लगभग उम्मीद लगाया जा रहा है कि अगस्त या सितंबर में जा कर के कहीं आपके स्कूल खुलेंगे, वो भी अभी सिर्फ ही अनुमानित है, ऐसा कोई कंफर्मेशन नहीं है कि स्कूल आपके खुल ही जाएंगे। पिछले साल का पूरा हिस्ट्री आपके सामने मौजूद है कि आपकी स्कूलिंग कब खुली थी और कितने दिन के लिए खुली थी। साल भर आपके स्कूल बंद थे, मात्र मुश्किल से एक महीने के लिए स्कूल आपकी खोली गई, वो भी 15 फरवरी से मुश्किल से 20 मार्च तक लगभग। तो उसी को अंदाज़ा लगाकर अब गवर्नमेंट भी इस बात को समझ गई है कि स्कूल खुलना तो संभव है ही नहीं, इसलिए छत्तीसगढ़ बोर्ड की तरफ से ये पूरी तैयारी की जा रही है कि लगभग 40 लाख बच्चों को अब Online पढ़ाया जाएगा और Online माध्यम से ही उनकी स्टडी होगी, उनको स्टडी मटेरियल दिया जाएगा, उनके अटेंडेंस काउंट किए जाएंगे, उनको होमवर्क दिया जाएगा और होमवर्क को चेक भी किया जाएगा। तो इस न्यूज़ में देखते हैं, ये खबर आज 6 मई 2021 हरिभूमि की है, जो कि आपको रायपुर मुख्य संस्करण में मिल जाएगा। पहले ही पेज की ये खबर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, स्कूल शिक्षा विभाग ने Online क्लास और पढ़ाई कराने की तैयारी शुरू कर दी है। कोरोना का असर अगस्त तक नहीं खुलेंगे स्कूल, 40 लाख बच्चों की होगी Online पढ़ाई। यहाँ पे आप देख सकते हैं, काम की बात हम मोटी मोटी बात कर लेते हैं। 15 जून से सत्र है आपकी और यहाँ पे आप इसको देख सकते हैं, ये आवश्यक हो गया है। ये हमारे जो माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर यानी CG Board के जो सचिव हैं डॉक्टर आलोक शुक्ला, उनका कोट यहाँ पर प्रिंट किया गया है। यह आवश्यक हो गया है कि घरों में रहकर ही बच्चों को पढ़ने लिखने और सीखने का अवसर प्रदान किया जाए। हालांकि सत्र 15 जून से शुरू होंगे, लेकिन स्कूल कब खुलेंगे यह तय नहीं है, इसलिए Online क्लासेस की ओर ध्यान दिया जा रहा है। ये डॉक्टर आलोक शुक्ला जी का कोट है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, अभी आपकी गर्मी की छुट्टियाँ चल रही हैं और जैसे ही गर्मी की छुट्टियाँ ख़त्म होंगी, अगला सेशन 15 जून से स्टार्ट होगा, तो आपकी क्लासेस Online माध्यम से करवाई जाएंगी। इसका बाकी का न्यूज़ आपको पेज नंबर 3 में मिल जाएगा। मैं आपको यहीं पे आपको बता देता हूँ कि वहाँ पर कौन सी खबर है, तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएँ। तो देखिए, इस बार जो है लगभग 40 लाख बच्चों को ई लर्निंग प्लेटफॉर्म से जोड़ने का प्रोग्राम बनाया जा रहा है। आपको मालूम है कि देखो, क्लास वन से लेकर के क्लास एट तक के बच्चों के लिए स्कूल लास्ट ईयर भी नहीं खुली थी और इस साल भी अंदाज़ा है कि उन ऐसे बच्चों के लिए स्कूल नहीं खुलेंगी, यानी पहली से लेके आठवीं तक के बच्चे इस साल भी स्कूल जा पाएँ, ये बहुत मुश्किल हो गया और इस बात को बोर्ड भी अच्छी तरीके से समझता है। यहाँ पर ये कहा गया है कि मान लीजिए इन केस अगस्त या सितंबर में स्कूल खुल भी जाता है तो भी पेरेंट्स अपने बच्चों को स्कूल भेजेंगे या नहीं भेजेंगे, इस बात की कोई गारंटी नहीं है। तो पूरे पूरे चांसेस हैं कि पेरेंट्स कोरोना के डर से अपने छोटे छोटे बच्चों को, पहली से आठवीं तक के बच्चों को स्कूल नहीं भेजेंगे, तो उनकी पढ़ाई इस साल भी प्रभावित होने वाली है। तो उनकी पढ़ाई के लिए भी विशेष ध्यान दिया गया है कि उनको जूम के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से टीचर पढ़ाते रहेंगे, तो पढ़ाई रुकेगी नहीं। पहली से लेकर के दसवीं तक के बच्चों के लिए आ, उनकी पहले से ही वेबसाइट्स है जहां पर आप कोर्स उनके देख सकते हैं, स्टडी मटेरियल आपको मिल जाएगा और किताबें क्लास वन से लेकर के क्लास टेंथ तक के लिए छत्तीसगढ़ बोर्ड की सारी किताबें अवेलेबल हैं। आप चाहें तो उसको जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई निरंतर जारी रख सकते हैं। अगर आपको किताब ढूंढने में प्रॉब्लम होता है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करिए, हम आपको उसका लिंक प्रोवाइड करा देंगे, तो आप वहां से अपनी किताबें डाउनलोड करके अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हैं। दूसरी चीज़, जो क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ के बच्चे हैं, ऐसे बच्चों के लिए थोड़ा सा विशेष प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। इन बच्चों की पढ़ाई अब ई लर्निंग प्लेटफॉर्म के माध्यम से होगा, इलेक्ट्रॉनिक तरीके से। चूँकि सिर्फ आप जानते हैं लास्ट ईयर सिर्फ प्राइवेट स्कूलों में थोड़ी सी सख्ती दिखाई गई और पढ़ाई को कंटिन्यू किया गया, लेकिन जो गवर्नमेंट स्कूलें हैं वहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई भी गतिविधियाँ नहीं हुई पढ़ाई को लेकर के, और हज़ारों लाखों बच्चे इससे प्रभावित हो गए और उनकी पढ़ाई नहीं हुई। इस बार गवर्नमेंट थोड़ा सा पहले से एक्टिव है और गवर्नमेंट पहले से चाह रही है कि अब अब हम सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को भी शुरू से, स्टार्टिंग से, जैसे ही सेशन स्टार्ट होता है 15 जून से, वैसे ही उनको हम ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर टीचिंग या लर्निंग कराएंगे, उनको पढ़ाई करवाएंगे। तो जूम के माध्यम से ग्यारहवीं और बारहवीं की कक्षाएं आयोजित होंगी। पर्टिकुलर टीचर आपकी क्लासेस लेंगे जो आपके स्कूल में पढ़ाते हैं, चाहे वो सरकारी स्कूल हो चाहे वो प्राइवेट स्कूल हो। जूम के माध्यम से क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ की पढ़ाई होगी। और गवर्नमेंट ने जो अपना वेबसाइट बनाया था लास्ट ईयर, पढ़ाई तो हर द्वार करके, या C G school dot in उनका एक वेब पोर्टल है, वहाँ पर पढ़ाई तो हर द्वार के सारे लेक्चर्स अटैच किए जाते थे। तो इस बार भी वही होगा, उस पर जा कर के टीचर को अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, बच्चे को अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। रजिस्ट्रेशन के लिए सिर्फ बच्चे को एक मोबाइल फ़ोन ही चाहिए। मोबाइल फ़ोन के माध्यम से वो अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकता है और उसकी पूरी पढ़ाई फ्री ऑफ कॉस्ट होगी। वहीं पर उसको पीडीएफ के फॉर्मेट में सारे बुक्स मिल जाएंगे, नोट्स मिल जाएंगे, जो जो सुविधाएं टीचर प्रोवाइड कराना चाहता है वो सारी चीज़ें आपको C G school dot in पर, जो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पोर्टल है, वहाँ से आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो आपको वहाँ रजिस्ट्रेशन करवाना होगा।
तो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया आगे हम किसी वीडियो में बता देंगे। अभी आपको सिर्फ ये नोटिफिकेशन दिया जा रहा है इस वीडियो के माध्यम से कि इस साल आगामी सत्र की पढ़ाई पूरी Online होने वाली है। ना आपकी स्कूल खुलेंगी, ना ऑफलाइन स्कूल लगेंगी, ना कोई कोचिंग लगेगा, कुछ भी नहीं होगा। तो आपको अभी शुरू से ही अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना है ताकि समय रहते सारी चीज़ें हो जाएं। और मैंने पिछली वीडियो में बताया भी था कि इस साल स्कूलिंग भी आपकी Online होगी और एग्ज़ाम भी आपके Online होंगे। अब इस साल देखो 10वीं की परीक्षाएँ कैंसिल हो गई हैं, 12वीं की भी अभी लटकी हुई हैं, कोई नतीजा भी उसका आया नहीं है। आप इस धोखे में नहीं रहेंगे कि हमारी भी 10वीं की परीक्षाएं कैंसिल हो जाएंगी, क्योंकि गवर्नमेंट इस बार पूरी प्रोग्रामिंग बना रही है, पूरी प्लान कर रही है कि आपकी पढ़ाई भी Online और आपके एग्ज़ाम भी Online होंगे। तो ये सारी चीज़ें अब Online होने वाली हैं, तो आपके लिए कोई भी विकल्प नहीं रहेगा एग्ज़ाम कैंसिल करवाने का। तो मैं बात कर रहा था 11वीं और 12वीं के बच्चों की, उनकी पढ़ाई जूम के माध्यम से Online होगी, जिसमें आप अपने डाउट्स भी पूछ सकते हैं अपने टीचर से, आपको होमवर्क भी मिलेगा, टीचर आपको अच्छे तरीके से पढ़ा भी सकता है, वन टू वन आपका कम्युनिकेशन होगा। तो अब हर बच्चा, चाहे वो गांव का हो, चाहे वो शहर का हो, सरकारी स्कूल का हो, प्राइवेट स्कूल का हो, हर एक की शिक्षा अब Online होगी। और जब तक स्कूल नहीं खुलता तब तक ये प्रक्रियाएं चलती रहेंगी, आपकी पढ़ाई प्रभावित नहीं होगी। तो यही शेष जो पेज नंबर 3 पर न्यूज़ है उसके बारे में हमने आपको बता दिया, आप चाहें तो जा कर के पढ़ सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिए ताकि सभी लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। कोई अगर आपको डाउट है, कोई आपका प्रश्न है तो कमेंट करिए, कोशिश करेंगे उसको रिजॉल्व करने की। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अपन अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।